गुड मॉर्निंग। आज हम पढ़ेंगे Matrix. Matrix होता क्या है? Matrix matrix arrangement of number और फंक्शन कह सकते हैं। जो Matrix है वो नंबर और फंक्शन को सजाने का तरीका है। अरेंजमेंट <clears throat> जैसा कि देख सकते हैं, एक दो एग्जांपल लेकर, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दो तीन चार, इस अरेंजमेंट में कोई भी नंबर कहीं पे भी हो सकता है, इसी को बोलते हैं Matrix. जैसे अरेंजमेंट नंबर, ये नंबर दिया हुआ है एक दो तीन डॉट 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 इतना, तो इसी को बोलेंगे Matrix. ठीक, <clears throat> सजाने का तरीका है। और <clears throat> अगर परिभाषा से देखा जाए तो बोला जाएगा अवयव, Matrix को बोलते हैं अवयव। अवयव संख्याओं या फलनों का एक वर्ग या आयताकार क्रम विन्यास है। जो अवयव है Matrix, उसको हम एक आयताकार में सजा सकते हैं या फिर एक वर्ग में, आयताकार या फिर वर्ग में। जैसे देखिए एक वर्ग है, ठीक। अवयव को जनरली स्मॉल ब्रैकेट या फिर बड़ी ब्रैकेट से निरूपित करते हैं। अब आते हैं Matrix में क्या-क्या मेन क्या-क्या होता है रोल Matrix का। किसी भी नोट, किसी भी अवयव को कैपिटल लेटर से निरूपित किया जाता है। जैसे कोई Matrix लिखते हैं, ठीक, जैसे कोई Matrix लिखते हैं सब उसका उसको कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं। उसका एलिमेंट है, उसके अंदर वाले एलिमेंट को स्मॉल लेटर से निरूपित करते हैं, लिखते हैं। जैसे ये कैपिटल लेटर से लिखा हुआ था Matrix ए है, कोई एक Matrix है ए जिसका एलिमेंट अवयव A, A one two, A one three dot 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 A one N. ठीक इसी प्रकार two one two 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 three dot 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 two N up to, ठीक इसी प्रकार यहाँ तक एम एन तक। ठीक, जो Matrix ए है और इसका एलिमेंट ये सब है, A one one, A one two, A one three dot dot A one N तक। ये पोजीशन ऑफ Matrix, इसको कहेंगे पोजीशन ऑफ Matrix. जैसा कि ये ए वन वन किस पोजीशन पे है, फर्स्ट जो लिखा हुआ है इसका मतलब ए वन वन, इसका मतलब है कि जो पहला रो और पहला कॉलम, ये जो ए वन वन है, मानते हैं A one one equal to two है, तो जहाँ टू जो होगा इस कहाँ टू का पोजीशन कहाँ पे होगा, ए वन वन मतलब पहला रो पहला कॉलम पे, तो ए वन वन कहाँ है यहाँ, तो यहाँ टू हो जाएगा। ओके, इसको जनरली <coughs> शॉर्ट फॉर्म में इस तरह से लिखते हैं। कोई Matrix ए है, उसके अंदर वाले एलिमेंट को ए आई जे के तौर पर लिखते हैं, जहाँ आई क्या है, रो है, और जे क्या है, कॉलम है। ठीक, आइए हम बताते हैं आपको रो और कॉलम क्या होता है। और यहाँ पे जो देख रहे हैं आप एम और क्रॉस एन, इसको बोलते हैं ऑर्डर। आइए इसके बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि हम इधर दिखाए थे कि ए वन वन ये पोजीशन है, Matrix का पोजीशन है। कोई Matrix ए है, उसके अंदर वाले एलिमेंट अवयव सदस्य का पोजीशन क्या क्या है वही हम दिखा रहे हैं। जैसे कि कोई Matrix ए है, वहाँ पे लिखा हुआ इसके अंदर वाले एलिमेंट लिखा हुआ है अवयव एक दो जी ए बी तीन चार पाँच सिक्स जी ई बी। अब इसका बोलेगा पोजीशन क्या है, जैसे कि हम बता रहे थे पोजीशन ऑफ Matrix, तो इस Matrix का पोजीशन क्या है, ए वन वन, वन का पोजीशन क्या है, ए वन वन। जैसे पिछले पीछे दिखाए थे हम A one one, A one two, A three one three dot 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 A one N. तो ये वन का पोजीशन इस Matrix में जो वन लिखा हुआ है इसका पोजीशन क्या है, ए वन वन का पोजीशन वन है, ए वन टू का पोजीशन क्या है, दो है। ठीक इसी प्रकार ए वन थ्री का पोजीशन कितना है, जी। अब पूछेंगे कि जो जो ई लिखा हुआ है ई, इसका पोजीशन क्या है इस Matrix में, तो इस Matrix का पोजीशन क्या है, पहला रो, दूसरा रो, तीसरा रो। तब थर्ड में देखेंगे कौन सा कॉलम, पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम, तीसरा रो का तीसरा कॉलम मतलब ए थ्री थ्री। ठीक, ए थ्री थ्री का पोजीशन क्या है, ई। अब जैसे हम बताए थे कि रो, रो क्या होता है, रो को बोलते हैं हिंदी में पंक्ति अवयव, रो Matrix, पंक्ति अवयव। जैसे एग्जांपल के तौर पर देखेंगे कोई Matrix ए है, उसके अंदर वाले element one two six three है, ये एक पंक्ति में है, एक लाइन में है, इसको बोलेंगे row row row. Row one one R one देने का मतलब है कि सिर्फ इस, इस Matrix में एक ही पंक्ति है, इसीलिए रो वन बोलते हैं। शॉर्ट में इसको रो को वन बोलते हैं। मतलब रो वन कहने का मतलब है कि इस Matrix में सिर्फ व सिर्फ एक ही पंक्ति है। ठीक, इसमें एक रो है। ठीक, अब आते हैं कॉलम Matrix. ठीक उसी प्रकार कॉलम Matrix, कॉलम को बोलते हैं स्तंभ मतलब खड़ा। ठीक, कोई Matrix ए है, अब देखेंगे इसमें कितना कॉलम है, तो एक ही कॉलम है ना, एक ही लाइन खड़ा है, तो इसको बोलेंगे सी वन, मतलब column, C for column, one मतलब एक ही कॉलम है, इस Matrix में एक ही कॉलम है। अगर हम बोला जाए कि इस Matrix में कितने रो हैं, अब देखा जाए इसमें कि कितने रो हैं, तो एक रो है, दो रो है, तीन रो है, चार रो है। ओके, <coughs> चलिए लिख ही देते हैं। आर वन है, are to है, R three, R four. Okay, अब आते हैं ऑर्डर। जैसे हम इधर दिखाए थे आपको, ये जो एम क्रॉस एन है, अब ये है क्या, इसको बोलते हैं ऑर्डर। जैसा कि देखते हैं ऑर्डर Matrix क्या होता है। ऑर्डर Matrix, कोई Matrix ए है, अब तो ये क्लियर हो गया, Matrix को डिनोट करते हैं कैपिटल लेटर से, और उसके अंदर वाले एलिमेंट, अवयव, सदस्य, और जो न, इसी नंबर लिखे थे ना, Matrix क्या है, arrangement of number, arrangement of, arrangement of number. Okay, ठीक, नंबर को अरेंज कर दिए हैं, कैपिटल लेटर में Matrix को लिख दिए हैं। अब कितने रो है, ये एक रो है आर वन, ये कितना है are to है, ये आर थ्री है। तो मतलब जो पहले लिखते हैं रो को लिखते हैं रो इंटू कॉलम, पहले ये लिखते हैं रो इंटू कॉलम। अब देखते हैं इस Matrix में कॉलम कितना है, सी वन एक कॉलम है, दो कॉलम है, ये तीन कॉलम है। ओके, अब तो तीन रो तीन कॉलम, सबसे पहले रो को लिखेंगे क्रॉस थ्री, मतलब कॉलम, रो इंटू कॉलम। अब देखेंगे इस एलिमेंट में, इस Matrix में कितना एलिमेंट है, कितना अवयव है, मतलब जितना रो है उतना कॉलम को गुना कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, जितना मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा उस Matrix में उतना ही अवयव हो गए। ओके, अब देखते हैं दूसरा Matrix, Matrix बी है जो कैपिटल लेटर से डिनोट किए हैं, उसके अंदर वाले एलिमेंट को वन और टू, वन और टू लिखने का मतलब कि आप देख लीजिए, आप खुद ही देख लीजिए, रो कॉलम कितना रो है, आर वन है, are to है, कॉलम की संख्या कितने इसमें एक, तो दो रो है एक कॉलम है, two into one equal to two. इस जो बी Matrix है उसमें अवयवों की संख्या कितनी होगी, होनी चाहिए दो। ओके क्लियर। अब आते हैं तीसरा Matrix, देखते हैं थर्ड Matrix भी देखते हैं। तीसरा Matrix है, अब देखते हैं इसमें रोमन रो कॉलम कितना है, ये पूरा का पूरा रो एक रो है, ये कितना है दो रो, रो वन है रो टू है। सबसे पहले क्या लिखा था, रो लिखा है, उसके बाद क्रॉस होकर के कॉलम लिखा है। रो की संख्या कितना है दो, दो रो है, दो लिख दिए। ठीक, अब कॉलम कितना है, एक कॉलम है, दो कॉलम है, तीन कॉलम, चार कॉलम है, C one C two C three C four. अब तो रो इंटू कॉलम, रो दो है, कॉलम की संख्या कितनी है चार, तो चार दूनी आठ, two into four equal to eight. अब जो सी Matrix है उसमें अवयवों की संख्या कितनी होनी चाहिए आठ। क्लियर। ठीक, इससे बाद डी जितने में किसमें कितने अवयव होना चाहिए थ्री इंटू फाइव, मतलब तीन रो है पांच कॉलम है। देख लीजिए वन टू थ्री, तीन कॉलम, तीन रो है, सॉरी पांच कॉलम है, पाँच दिया पंद्रह, इसमें जो अवयवों की संख्या होगी पंद्रह होगी। क्लियर।
अब आते हैं इक्वलिटी ऑफ Matrix, इसको बोलते हैं, अ, अवयव की समानता, मतलब कि इक्वल दो Matrix होगा, दो Matrix कब इक्वल होगा, आइए देखते हैं। कोई Matrix ए है, हम आपको लिखने के लिए बताए थे शॉर्ट में Matrix की अवयव को लिखते हैं शॉर्ट में ए आई जे, ठीक। जिस तरह से इस यहाँ दिखाया था पोजीशन ऑफ Matrix में, कोई Matrix ए है उसके अंदर वाले एलिमेंट को ए आई जे के रूप में लिखते हैं, जहाँ आई जो है, जहाँ आई रो है, जे क्या है, कॉलम है, ठीक। इसी प्रकार अब यहाँ देखते हैं कोई Matrix ए है, अंदर वाले एलिमेंट नहीं लिया गया, वो अंदर वाले एलिमेंट को खुद ब खुद लेना है, ठीक। <clears throat> अभी ये रो और कॉलम नहीं दिया, कितना रो कितना कॉलम का लिया हुआ, वो आप पे डिपेंड है कि कितने रो को लिखते हैं कितने कॉलम को लिखते हैं, ठीक। एक Matrix ए है, उसका एलिमेंट इस तौर पर लिखा गया ए आई जे के। दूसरा Matrix क्या है, बी, उसको लिखा गया है बी आई जे, <clears throat> अंदर वाले एलिमेंट को। ये इक्वल Matrix तभी कहलाएगा जब इस Matrix का, Matrix ए का एलिमेंट, Matrix बी का एलिमेंट, दोनों का एलिमेंट बराबर होगा, तब उसको कहेंगे इक्वलिटी ऑफ Matrix. ओके, <clears throat> जैसे एग्जांपल में देख लेते हैं, क्लियर हो जाएगा। कोई Matrix ए है, दूसरा Matrix बी है। अब देखते हैं ए का एलिमेंट कितना क्या क्या है। ए का एलिमेंट अभी अब क्या क्या है, एक दो तीन चार। अगर बोलेंगे ए का पोजीशन जो वन लिखें, इसका पोजीशन क्या है, तो ए वन वन, जहाँ आई इंटू जे लिखते हैं, इसको क्या लिखते हैं, ए आई जे, ये लिखते हैं आई जे। तो इसका पोजीशन I one है, जे वन है। ओके, तो इसका पोजीशन क्या है, वन, ठीक। ठीक इसी प्रकार आप देखते हैं ए, यहाँ क्या पोजीशन है, ए वन टू करके है।